सो हे गाइज वेलकम बैक टू माई निव ब्लॉक्स और आज दिन के सुराथ हो चुकिए गाइज और दिन के सुराथ कुछ इस तरीके से हो रही है आप लोगों को मैंने कल बताया था यार कि हम लोग कल जाएंगे पूजा गिले और वो दिन आ गया है राज और देखो हमारे ने का देदी लोग सभी लोग तयार हो रहे हैं और वाहर का दिखा हूं तो पापा लोगों यह देखा हो आ गय सब लोग पीछ मएश बेड़ कर रहा है और साड़े चारवे से उटके हम लोग नहां धोके विल्कुल तयार हो गए है तो आगी टेक्टर वाली की कमी है यार कुछ भी हमारे पास है नहीं तो सब कुछ यार बोकिंग करने पड़ती है इस विए से थोड़ा से लेट हो गए है और यह देखो यह हम लोग लेके माता का यह जो भी शिंगा रहे हो मंदिर से फोन आया है मंदिर में बुलावा हुआ है मंदिर जा रहे है और तुम ही कुछ बोलतो हम जारे दर्सन करने मातारानी के यह और बोलब से मैं यह गंगे हैं गर कालिक होड़ है और कहाँ पर स्थापना होई है और चलते हैं वहीं पर मंदिर उसम्हीं हमाएर घाली कामा करते मकंने और आपको चारो तरप की विव दिखाता हूं कि किस तरीके से यहां पर देख सकते हैं यहां पुरा ब्रिंदावन जैसे फूल बूल लगे हुए हैं सो फाइनली यार हम लोग मंदर से निकल गए हैं बड़े मंदर के लिए और हम पर जा रहे हैं आप दिखा सकता हैं आृई में सभीय लोग हमारे बैटव में रिलेटव भी हैं और शचwnieता होके बंचे ही बैटव हूए हैं और फिर ये खड़े हूए हैं इन ये लोग भी खड़े होगा है, तो हम लोग जार निकले हैं अभी लोग कम से कम एक घर घ्लादर लगेगा आर हम लोगो को बहाँ पोचने में और अभी ठंडा हो रहा है रिजरी ठंडा हो रहा है अभी जंडल के अंदर और बीजादा होगा और साइद आवाज पोहँच तो यहां पर आवाज यहां पुस्चा देख रही है और यह हमारा बढ़ीती जी ना लड़का है अलो गर नली जो जा रहा है यहां से शाषित मिलते हैं लापने में और शिकाफिया था है लो रहा है यहां तो यहां तो यहां तो यहां तो फिर भी रास्ता सही है जुम्दर के दिखाता हूं आप टो बड़ जंगल के अंदर को काफी टूटी-फुटी रोड है और वहां पे कुछ जाज़ा दिक्कते आएंगे तो चलो मिलते हैं वहीं पर है फैनलली हम लोग मंदर में पहुंच चुके हैं और मंदर में आपको कराता हूं माताजी के दर्सन आप देखसकोते हैं यहां पर काले का माता का बहुत सुंदर दरवार लगा हुए है यह aparece यहां पे लगा हुआ है और यहां माता जी हैं और हम इन्हें के चरणड़ों में हैं, जिनकी वज़े से हमें आज घर में जितनी सुक्सान्ती हैं, इन्हें की वज़े से हैं, और ऐसे ही किरपा यार हमारे उपर बनी रहे गाईज, और नीचे का विव दिखाऊंगा इस तो हम काफी उपर आ गए हैं यार, जो लोग आपिंटीका तुमरी है जो आपिंटीका तुम लोगों को भी टीका लग रहे हैं जो आपिंटीका तुमरी है कर देखते हैं कितने उचाईयों पर चड़के लोग आए हैं और यहां से पूजा करने के वाद हम लोग जा रहे हैं नीचे और बहुत ही पकड़ पकड़ के आना पड़ता है यहां पर देख रहे हो किसे करके जा रहे हम लोग नीचे और अभी पहुचने वाले हम लोग नीचे यार यहां बहुत जल्दी यार प्लान बट रहा है कि यहां पर अच्छा सा और अच्छा दरवार बनाएंगे करनेए यहां पर और प्रेर और अच्छे चड़ने को मिलेगा यहां पर शीड़ी वीड़ी लग जाएंगे तो अभी तो देख रहे हो किस तरीके से नीचे हम लोग जा रहे हैं और यहां पर हम लोग फाइनली नीचे पहुँच गए यार गाईज ये देख सकते हैं आप लोग और यहाँ पे मम्मी लोग लगी हुई है मम्मी इधर देखो जरा अब तुम भी जाओ पुजा करने के लिए तेज बोलो तेज एनर्जी के साथ और दिखाता हूं गाईज यहां पे हमारी सासु माता यहां बना रही है माता के लिए परसाद और यह मीठा परसाद बन रहा है देखो यह देखो यहां पे मुण भोक क्या बोलते हैं मुण भोक ही बोलते हैं हम लोग तो मीठा परसाद बन रहा है यह साप पानी बेरा और यहां पे हमारी दीदी लगी वी है साप करने के लिए बर्तन-बर्तन और और मिरातावार गाईज अपने पापा से यह देखो हेलो बोलो ना यह देखो यह आने वाले और यहां ताओ और चाचा लोग बैठे हुए हैं और यहां पर हमारी भाणजी है और बागी यह सभी लोगों तो जानते हो गाईज यहां पर हम लोग सही तरीके से पहुँच गए काफी अंदर है यार यह जंगल के और काफी मलब देड़ घंटा लगा हम लोगों को यहां पर आने में है गाईज तो हम लोग आ गए है यार अब लोगों से दूर और अभी यार सुत्रों से पता चला है कि आगे को है बेर और हम लोग बेर को ढूंटे ढूंटे जा रहे हैं आगे देख सकते हैं हमारे पीछ से सभी लोग आ रहे हैं और आगे का व्यू दिखाऊं तो देखो ग प्रेट को भी राहत मिलेगी और देखो यह देख रहे हो गाई यह सभी लोग है यह बड़े ही खतरनाग लोग है मतलब बोल सकते हैं खत्रों के खिलाड़ हम लोग तो ट्रेक्टर में आई यह लोग तो बाइक से आय और अकेले आया जितने घने जंगल में पता है और यहां अकेले चलने में तो काफी मतलब की डर जैसा हुआ है यार क्योंकि जंगल के अंदर जानबर भी होते हैं और हम लोग देखो और यह घने जंगल के अंदर जा रहे हैं भी ढूड़ते हुए और बेर मिलते हैं तो आपको भी दिखाते हैं बेर अभी तो जंगल में सब पके ह अब हैं और देखो बार यहां से थोड़ा थोड़ा जूम करके दिखातों आपको यहां से अब जोड़ां दूड़ पर पहूंची गया और आप देख सकते हैं यह बेर का पेंड यह इस तरीके का है और इसमें बेर दिखा हूँ भाई यह देखो यह बेर लगे हुए और य यार खुछ तो लाल लगे यह देख रहे हो यह इसको खाते हैं और भूट ही जागा टेश्ट यार और यह देखो गाइज लाल लाल बेर हो रहे हैं इनको तोड़ लेते हैं थोड़े बहुत और ले जाते हैं घर के ले और काफी सारे बेर हैं यार साथ वाले तो बेर तोड़ने हैं यह देखो और तोड़ने के बाद मैंने तो तोड़ ली हैं थोड़े बहुत जंगल की चीज के मदलब जंगल के यार फल जो है खाने का मजा ही कुछ कुछ और है यार यहां खुद के हाथ से तोड़के खाने का मज़ा ही कुछ और है और यह देखो मैं तो तीन-चार बेर खा के दो-थीन बेर लेकर आगे हूं हाथ में और यह हमारे भाई चलते-चलते थगे हैं क्या हूँ भाई थगे गया कि देख रहो गाई इसको देना तक यहां पर एक बहुत तगड़ी चीज़ देखने मिली आपको वी दिखाता हूं जूम करके यह देखो सामने जो दिख रहा है आपको यार और इसको कहता है और यहां पर दिन में क्या रात में कोई आदमी अन्सान जाई निपाता है और यहां पर बहुत ज्यादा लोग डर यहां से पानी निकले हुए बहुत काफी जादा टैम होगा क्योंकि यहां पूरा सूका है और थोड़ा कुछ पानी गया होता तो यहां पर थोड़ा बहुत तो नमी होती बट यहां पर भी सब सूका हुआ और बरसात के टैम में सायद आता होगा यार पानी उपर से और यहां से निकलता होगा इधर के लिए और यहां पे सभी लोग ठग गया है तो बैठे हुए यार और बैठ के हम लोग थोड़ी देर में रेश्ट करके निकलने यहां से सो फाइनली यार गाईज हम लोग घर पहुँच गए हैं मंदिर से और यहां देख रहे हो यह ट्राली वगएर आ चुकी है और अभी हम लोगों ने यह पूरा का पूरा समान निकाला है ट्रेक्टर से और ट्रेक्टर जिसका है वो ट्रेक्टर जा रहा है यार यहां से और यह वाला ब्लोग यार यहीं पर एंड होता है और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग पर तब तक के लिए बाई जय हिंजय भारत